हेलो दोस्तों, आप लोग देख रहे हैं ये एक बिल्कुल ख़राब Bluetoothspeaker है। इस Bluetoothspeaker को आज मैं आप लोगों को रिपेयर करके दिखाऊंगा। ये मोड स्विच है, ये पाउच स्विच है, ये माइनस बटन, ये प्लस बटन, ये चार्जिंग पिन और ये आक्स। उसके बाद ये मेमोरी कार्ड है। मेमोरी कार्ड को पहले खोल लेते हैं। मेमोरी कार्ड खोल गया है। अब इस Bluetoothspeaker के ऊपर में ये वॉइस स्पीकर है और नीचे ये पावर ऑन ऑफ स्विच है। अब इस Bluetoothspeaker को रिपेयर करने के लिए इन तीनों स्क्रू को खोलना होगा। ऐसे फटाफट से स्क्रू को खोल लेते हैं। सारा स्क्रू खोल गया है, आप लोग देख सकते हैं अंदर ये ये स्विच का कवर है और उसके बाद ये सर्किट है। इस सर्किट के नीचे एक बैटरी लगा हुआ है, आप लोग देख सकते हैं ये बैटरी। इस बैटरी को खोलना होगा। इस बैटरी को खोलने के लिए इस स्क्रू ड्राइवर को यहाँ से अंदर डाल के ऐसे उठा देना है ऊपर, आसानी से खुल जाएगा। ये देख रहे हो आप लोग, ये बैटरी खोल गया है। ये एक लिथियम आयन का बैटरी है, 3.7 वोल्ट का। अब इस बैटरी के दोनों तार को खोलना होगा। आप लोग देख सकते हैं ये दोनों तार को खोलना होगा। पहले ऊपर का ये तार खोल लेते हैं, ये पॉजिटिव तार है। उसके बाद ये नीचे का काला तार, ये निगेटिव तार है। दोनों तार खोल गया है। अब इस बैटरी को रिप्लेस करूंगा मैं। आप लोग देख सकते हैं बैटरी ऐसा दिखता है। अब इस बैटरी के बदले में एक दूसरा बैटरी लूँगा। ये देख रहे हो आप लोग, ये दोनों बैटरी सेम है, ये पॉजिटिव और ये निगेटिव। अब इस बैटरी को यहाँ पर जोड़ना होगा, इस दोनों तार को जोड़ना होगा यहाँ पर। यहाँ पर जोड़ने से पहले इस बैटरी को यहाँ पर सोल्डरिंग करना होगा ऐसे। अब मैं पॉजिटिव साइड पर सोल्डरिंग कर देता हूँ ऐसे। सोल्डरिंग हो गया। और उसके बाद नीचे ये निगेटिव है, यहाँ पर भी सोल्डरिंग कर देते हैं ऐसे। सोल्डरिंग हो गया है। अब उसके बाद इस बैटरी को जोड़ना होगा इस दोनों तार पर। ये काला तार देख रहे हो, इस काला तार ये निगेटिव है, इस निगेटिव को यहाँ पर जोड़ना होगा। काला तार ज्वाइन हो गया है। और उसके बाद ये लाल तार देख रहे हो, ये लाल तार यहाँ पर पॉजिटिव में जोड़ना होगा ऐसे। ये लाल तार ज्वाइन हो गया है। अब ये सारा रिपेयर हो गया है। अब इसको फिट करना होगा। फिट करने से पहले मैं चेक कर लेता हूँ। ये पावर ऑन ऑफ ऑन कर दिया है। अब आप लोग देख रहे हैं ये नीले लाइट जल रहा है, तो ये पावर ऑन हो गया है। अब आप लोग देख रहे हो ये एक चार्जर है। इस चार्जर से इसको मैं चार्ज करता हूँ। यहाँ पर इसको लगा दिया मैंने। आप लोग देख रहे हैं ये लाल लाइट जल रहा है, तो ये बिल्कुल चार्ज हो रहा है। आप लोग देख सकते हैं ये अब मैं इसको ऑफ कर देता हूँ और चार्जर को निकाल देता हूँ। अब इसको फिट करना होगा पहले जैसा। आप लोग देखते रहना कैसे फिट करते हैं इसको। इस बैटरी को यहाँ से लगा देना है, उसके बाद इस सर्किट को ऐसे फिट करना है। सर्किट फिट हो गया है और उसके बाद इस स्विच का यहाँ पर इस कवर को लगा देते हैं ऐसे, और उसके बाद इस ढक्कन को ऊपर में ऐसे लगा देना होगा। अब ये किनारे का इन तीनों स्क्रू को टाइट करना होगा ऐसे। आप लोग देख सकते हैं ऐसे टाइट करना होगा। सारा स्क्रू टाइट हो गया है। अब ये बिल्कुल रिपेयर हो गया है पहले जैसा।